सब्सक्राइब एक सवाल करने वाले हम यह सवाल बहुत इंपॉर्टेंट सवाल मान के चलिए कोश्चन है हमारा आपके सामने और इस कोश्चन में लगभग लगभग मान के चलो ना अगर जो बच्चा ये वाला सवाल कर लेता है न तो मैक्सिमम काफी हद तक न उस बच्चे का प्रॉसेस अकाउंट क्लियर हो जाता है देखते हैं सभी बच्चे आगए या नहीं आए आगए चलिए इसे बंद चलिए सर पहले फॉर्मेंट बना ले बाद में पढ़ लेंगे चलो पहले पढ़ लेते हैं क्या कहता है कुश्चन में हमारे कुश्चन में कहता है कि आप प्रोड़क्ट और यह सर कुश्चन जो है ना यह आपकी किताब का ही है महिश्वरी मित्तल का अप प्रोड़क्ट थ्रू प्रोसेस ए अबी सी सी तीन पार्टर है डर नौर्मल वेस्टेज आपका दे रख्था है यह जो पर्संटेज है ना यह नौर्मल लόस का ए प्रोसेस में से तीन positive sex मिसेimag आश्क वेस्टेर्ह स्टेस एक पच्च्छ पैसे के हषाफ से बिकेगा यानि इसका जो बेचेंगे वो 25 पैसे के हिसाब से बी का जो बिकेगा वो 50 पैसे के हिसाब से बिकेगा और process C का जो बिकेगा वो एक रुपे के हिसाब से 10,000 unit issue process A, process A के अंदर हमने introduce किया 10,000 unit और 10,000 unit beginning of the October at the cost 1 यानि एक रुपे का ही unit था जिसे हमने introduce किया other expense दे रखा है process A के expense है process B के expense है same C के है कहता है process A में से हम 9500 unit बनाने में काम्याब हुए B में से 1,900 और C में से 1,800 prepare process account assume there is no opening closing stock okay वैसे भी हम मान रहे थे normal wastage abnormal सारी चीजों को बना के दिखाना है मैं मिटा देता हूं फिर से साफ सुत्रा कुश्चन आपके सामने कर दिया है चलिए सर, format बना लेते हैं यानि एक normal एक abnormal और एक आपका process sorry normal abnormal और एक abnormal gain तीन तो ये loss हो गया है इसके बाद एक बनेगा क्या हमारा process ABC छे column बनेगे यानि छे account बनाने है total हमें ठीक है तो फटा फट से छे account बना लेते हैं बिना delay किये वे आप भी मेरे साथ साथ account बना लीजिए तो ज्यादा better रहेगा है ना देखे वैं फटा फट बना लेता हूं छे account भाई ज्यादा detail है नहीं छोटे छोटे सा account बनेंगे लेकिन मैं ना तीन account यहां बनाऊंगा और तीन पीछे ले जाऊंगा सोचा कल के उपर ले जाऊंगा फिर आप सब आए हो कहीं ना कहीं फिर वो कल कुछ बच्चों का college भी है अब कौन फराब हो गया झाल चलिए साथ चलिए साथ कुछ बहुत डेली बेचिस पर जो स्टूडेंट जोइन होते हैं उनको मैं कहना चाहूंगा कि आप ना पुरानी process की दो classes हो चुकी है basic concept की तो आप उसे पहले देख लें तो आपको एकदम simple chapter लगीगा अगर directly जो बच्चा देखेगा तो उनको दिक्कत होगी आज की class क्योंकि थोड़ा सा advanced class है process A process B process C चलिए सर इसमें यूनिट पर्टिकुलर और पर्टिकुलर कहा है सर रुपीज यूनिट रुपीज यूनिट रुपीज यूनिट रुपीज यूनिट रुपीज यूनिट रुपीज यूनिट रुपीज ठीक है बागी पर्टिकुलर होता ही है पीन अकाउंट बनाते हैं, नॉर्मल वाला हम बाद में बना लेंगे, बहुत एक तरीके से मान के चलो, सब कुछ आ जाता है इस वाले कोशन में, इसके बाद ना इस प्रोसेस में दो कोशन बच जाते हैं, एडवांस वाले, एक ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक जिसमें ग विज्वल नहीं हो, रब बोर्ड पे मैं थोड़ा और स्मॉल कर दो, करीदेता हूँ, ठीक है जी, अब आद दिख रहा होगा, टू, इन्पुट, कौन बच्चा बताएगा इन्पुट कितना डाला, दस हजार, और कितने रुपे का, एक रुपे के हिसाब से दस हजार, ठी ठीक है, उसके बाद कहता है, मटीरियल डाला हजार का और, टू, मटीरियल, कितने, एक हजार, उसके बाद, डारेक्ट एक्स्पेंस, डारेक्ट एक्स्पेंस कितने?, 1050, यह कोई बात ने, फिर लेवर लिख देते हैं, लेवर कितने का पांच हजार एक्चुल आउटपुट का मतलब न सर यहां से जो भी आउटपुट निकला है न यह जाएगा इसमें समझे किसमें जाएगा प्रोसेस बी में जाएगा तो बाई लिख देते हैं कितने अब कितने का होगा वो तो बाद में डिसाइड होगा नॉर्मल लॉस देख लेते हैं वाई सब है कितना नॉर्मल लॉस चलिए चेक करते हैं हमारा प्रोसेस एक ही कहानी है यह प्रोसेस एक का सारा पार्ट सर हमारा इंपुट था दस हजार सर इसके अंदर से नॉर्मल लॉस सवाल सवाल खुद ही कहा था कि कितने परसंट लेना है तीन परसंट टो काइदे से देखा जाए तो 9700 का यूनिट आउटपूट निकलना च्छिए कितना आउटपूट निकल जाना चाहिए सतानवे सो लेकिन सवाल खुद कितना बता रहा है तो क्या हुआ ऐसी कहानी दो सो रुपे का abnormal loss लो जी बाई साइड में अरे नॉर्मल तो लिख ले यानि यानि दोनों loss है इसमें तो normal loss भी है बाई साइड में abnormal, normal loss सर तीन सो abnormal दो सो तीन सो बिके का 25 पैसे के हिसाब से यानि 75 सर कोई बच्चा पूछेगा तो 0.25 से multiply करो 0.25 से multiply करो abnormal का rate निकालना होगा basically abnormal का rate नहीं होता वो rate होता है तो rate निकालते हैं effective rate बोलते हैं effective rate यानि हम पहले करेंगे total cost कितने आगे 17,000 50 17,000 50 minus 75 17,000 minus 75 divided by 10,000 minus 300 कौन बताएगा rate 200 abnormal loss बिल्कुल ठीक नहा ने जवाब दिया 200 abnormal loss बता नहीं क्या वाज बताओ बताओ भी minus plus करके आपकी duty है यह है मुझे बानी नहीं बता ना 17 point 17.5 तो यह multiply हो जाएगा 17.5 से इन्टू 200 35 अब मैंने भी कैलकुलेडर ले लिया आप इसमें से डिफरेंस ले लो 17,000 माइनस में 17,000 माइनस में 75 माइनस भाई लाइव क्लास में जितने बच्चें वो भी चेक करें आफ लाइन वाले गलत बता देते हैं 17,0,50 माइनस पिछत्तर माइनस पैंतेस सो 13,475 हैं? हाँ यह गलत लग रहा है एक मिनट गलत बता दिया भी दुवारा लिख रहा हूँ येस 1.75 लाइव में सभी बोल रहा है सर 75 लिखने से आया है 1.75 75 कहां से आया है? अब कौन सा 75 पूछें? अच्छा ये 75 कैसे आया है? ये multiply क्या है भाई? ये 25 पैसे को इस पैसे कह रहा था ना कि normal loss भिकेगा तो 0.25 को multiply कर दिया इस से अब समझ लो आबा सर 1.75 पहले गलत करवा दिया मैं इसलिए कहता हूँ लाइव वाले बच्चे ज़्यादा अलर्ट रहें ओफलाइन वाले बच्चों पर भरोसा किया नहीं जा सकता 350 अब यहाएगा टू प्रॉसेस कौन सा ए सर प्रॉसेस ए से निकल के आया सोला हजार छे सो पच्चिस चलिए अब फिर से क्या डालेंगा है टू तू तू आप मुझे बताईए माटीरियल कितना लेबर कितने अधर एक्सपेंस ग्यारा सो यह बड़ा अजीव नंबर देती है नहीं चलिए प्रॉसेस बी का हिसाब किताब प्रॉसेस बी इसे करके देखते है प्रॉसेस बी में क्या था इन्पूट इन्पूट सर्पिच्च्यानवे सो कहता है इसके अंदर नुकसान हो सकता है संभावना 5% नॉर्मल लॉस चार सो पिच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च और माइनस अगर कर दें तो 9,025 बचना चाहिए सवाल कहता है भाईया हम बनाने में काम्याम होगे 900 यानि अगर आपने 900 तो बना दिया तो मतलब क्या समझे 75 abnormal gain 75 समझो 925 इसी बनाते ना भाई लेकिन बना के कितना दे दिया 900 तो 75 जादा बना दिया तो abnormal gain abnormal gain यहां लिख दे abnormal gain 75 इसका rate निकालने के बाद ही हो सकता है तो जी rate क्या निकलेगा rate total कर लेते हैं 16,625 1508,188 27,313 minus normal loss इदार लिखा नहीं लिख देते हैं by normal loss कितने थे normal loss चारसो चारसो इसकतर कितने रुपे के इसाफसे जीरो पॉइंट तो लिखने होगे हैं 237,50 237,50 237,50 मैंने 238 कर दिया राउंड फिगर में कितने थे अइन रुपे है कि ओके सब्राइम नॉर्मल गेंग तीन से कर दो 75 इंटू में तीन दो सो पच्छेस यह 95 वें सो पिछाथर 95 25 ओंग तो टोटल कर लेते हैं तो ल कितना सटाइस तीन सो तेरा तीन सो तेरा तो पहले ही था दो सो पत्चेस भी तो एड़ करोगे पान सो और तिस वाई साइड में आ जाएगा प्रोसेस कहां पहुचा है सी में कितने यूनिट अब माइनस डिफरेंस ले लो सताइस तीन सो सर यहां जाते हैं टू प्रोसेस बी नाइन्टी वन हंड्रेड सताइस अजार तीन सो तू लग जया माटीरियल कितने माटीरियल लग जया सर पान सो तू लेबर 35 तू ओवर हैड डाइरेक्ट एक्सपेंस या नी दो हजार नो हजार यह कैसा डिजट है यह कितना था और यह दो हजार नो चलिए इसका यही करते हैं नॉर्मल लॉस कहता है सर नॉर्मल लॉस इसका आठ परसेंट होगा आठ परसेंट किसका एक्क्यानवे सो का तो एक्क्यानवे सो का आठ परसेंट साथ सो अठाईज और आपको अच्छे से पता है नहीं पता तो देख लो कितने कभी केगा यह एक रुपे का तो इंटू में वन करेंगे इसको साथ सो अठाईज यहाँ कैलकूलेशन देख लेते हैं सर कितना आउटपुट निकला उसे बोलेंगे फिनिस गुड्स सवाल में कहता जी फिनिस गुड्स हो गए 1.800 सर अगर 1.800 फिनिस गुड्स हो गए तो यहाँ करकर दिखा देता हूँ यहाँ कर देता हूँ ठीक है जगह थोड़ा सा इंपूट यह प्रॉसेस नंबर सी है इंपूट कितना है नाइंटीवन नॉर्मल लॉस सेवन टू एट नाइंटीवन माइनस में एटी थ्री बट निकला कितना तो एबनॉर्मल लॉस माइनस एक यहाँ सी सर दो सो बहत्तर सर 275 एबनॉर्मल लॉस 272 इसका रेट निकाल लो सर इसका रेट मैं यहाँ निकाल देता हूँ सर इसका रेट टोटल कॉस्ट सताइस तीनसो पानसो पैसट सो दो हजार नो चतिस तीनसो नो चतिस माइनस साथ सो डिवाइड़ बाए एक यानवे में से जब माइनस करोगे तो तिरासी सो क्या रेट आया रेट बता दो 4.25 4.25 1156 ठीक है अब 1156 प्लस 728 माइनस चतिस 309 जा गया 34 चार सो टोटल आगया 91 चतिस तीनसो नो इस अकाउंट पे मेरे इसाब से किसी को दिक्कत नहीं होना चीए फिर भी किसी को कोई दिक्कत है तो फटा फट कमेंट में बता दीजिए नहीं तो हम नार्मल लॉस अबनार्मल गेन पे चलें बताईए जिसको विज्वल नहीं हो रहा है विज्वल करा देते हैं ये लीजिए किसी को डाउट आगे चलें नेक्स अगांट पर देखते हैं सारे बच्चे वापस आए या कुछ बच्चे चलेंगे घूमने पिरने लगबग आ गए चलो करें चलिए सर तीन अकांट एक दम फटा फट रफ्तार में बनाते हैं और ज्यादातर बच्चे ना इसमें दिक्कत होती है क्यों और थोड़ा कॉंप्लिकेटिड हो जाता है बाकी ना मैंने यह अफ्जर्व किया है जब मैं भी अपने टाइम पर करता था ना इसको तो इसी में लगता था क्या आफट है यह लेकिन दो से तीन वार करने के बाद लग रहा था कि यहीं आये पेपर पर क्योंकि असली आफ़त तो भी आएगा आपका जब इक्विलेंट मेथड दरेंगा नॉर्मल लॉस तीन अकाउंट बनने एबनॉर्मल लॉस और इसको गेन बोल दो या फिर एक और नाम बताया था याद है या फिर एबनॉर्मल एफेक्टिव भी बोल देते है इसको ठीक है ना चलिए सर करने का बहुत आसान तरीका नॉर्मल लॉस को निकाल लो यहां से नॉर्मल लॉस यहां से यह बाई में तो सब को टू में उठाके ले जाओ तो normal loss में 2 process A, process A से, 2 process B, process B से, 2 process C, process C से पहले में 300 था, दूसरे में 475, तीन सो था 75 रुपीज का, 475 था 238 का और तीसरे में 728 था, 728 था, clear है ये point, अभी तो transfer कर देते हैं, abnormal loss में ले जाते हैं, 2 process A में भी था और 2 process C में, B में था ही नहीं, A में कितना था सार, 200, C में कितना था सार, 300 या 200, 272 और वहां 350 रुपे रेट आये था, 350 और यहां 272, कितना रेट आये हैं हाफिर? 1156, abnormal effective में, buy side में, क्योंकि यहां 2 में निकला था, तो buy में, buy किस से process? process B से, कितने 75, कितने रुपे का? 75, 225 का, अगर आप बोलोगे ने, सर आपने यह कैसे कैसे किया, तो मैंने कुछ भी नहीं किया, सिर्फ पॉस्टिंग किया, 2 वाले को buy में, buy वाले को 2 में, फटा पड़ बता जीजिए, किसी को कोई doubt तो, इसमें किसी को doubt? नहीं? कितने class, live class में बता जीजिए, इसमें किसी को doubt? नहीं है doubt? अब हम क्या करेंगे? अब हम बारी-बारी करके, इसको पहले बेच लेते हैं, इस craft करने जा रहे हैं, तो भाईया, process A के अंदर बेचने जा रहा हूं, अलग मार्चर ले लेते हैं, तो buy bank, A का तो सारा ही बिखेगा, तो sir, 300 बिग्या 75 में, buy bank, sir, B का न हम 475 नहीं बेचेंगे, क्योंकि 475 का नुकसान हुआ, जिसमें से gain भी 75 का हो गया, तो सिर्फ 400 ही बेच पाएंगे इसका, जो कि कितने का बिखेगा? 200 का, और C का पूरा बिख जाएगा? 728, 728, और जो भी निकल जाएगा, वो कहां पहुँच जाएगा? Abnormal, gain में, totaling कर लेंगे अभी? 1000, 41 unit, 153 unit, minus कर तो, 38, और ये 2 आ जाएगा, 38, कितने unit आगे? 75 unit, और कितने रुफे का निकालेंगे? 38, ठीक है? अब इस account को बंद कर दे, ठीक है? इस account को जब हम बंद करेंगे तो इसको भी बेचेंगे? बेचो भाई बाई साइड से? यादो का, last class में सभी बच्चे ने बोला था, ये बिकेगा इस रेट से, उस रेट से, फिर मैंने example लेके समझाया था, भाईया, scrap, तो scrap होता है, वो same rate से बिकता है, process A का 50 पैसे का rate से बिका है, तो ये 200 unit, 50 पैसे के rate से बिकेगा कितना? नहीं, 25 पैसे के rate से कितने का बिकेगा? 50. ये process C का है, तो process C का 272 था, तो ये एक रुपे के ईस्टाब से बिका था, और यहां पर यहां से क्या निकलेगा हमारा यहां abnormal में जला जाएगा फिछत्तर 225 अड़तेज पिछत्तर और टू abnormal loss account सर यह कितना बच गया जीरो और यहां कितना बच्छा यह 225 आएगा कि अरे टू टू फाइव वन एट तो abnormal में चले जाएगा टू साइड में जाएगा बाई में जाएगा बाई में चला जाएगा तर बाई में किस नाम से जाएगा abnormal gain कितने 180 अब आएगा जो भी वह आजाएगा costing CPL है ना अब आएगा CPL टोटल करो चार सो बहत्तर चार सो बहत्तर पंद्रा सो पंद्रा सो माइनस कर दो कितने इतना जादा चेक कर लो चेक कर यह फटाफर दिखाओ ठीक है सार आप कुछ बच्चे बुक को चेक करेंगे तो वो confused हो सकते हैं यह जो हमारा ने यह net है अब समझ लेना यह net है कई वार क्या होता है बुक वालों ने क्या कर रहा है वो भी समझा देता हूं वैसे भी कर सकते हो यह अलग मार करते कर रहा हूं यह वाला जो है ना इसको CPL छोड़ दिया उन्होंने कि यह अलग profit and loss के हम पता है कि अब आगे दो question कर रहा हूं और खुद ही बोलोगा हां सर वहां ठीक कर रहा है था क्या क्या हो सकता है यहां पर बड़ी सिंपल सी बात है कि हम यह वाला profit है यह पींडल के credit हो जाएगा जाकर और यह loss है तो पींडल के loss कितना आएगा जो आपके book में दे रखन है ग्यारा सो जो भी आ रहा है book में ग्यारा सो कितना है 84 आ जाएगा और यह profit है तो net करके जाएगा तो यही आएगा तो मैंने यह net निकाला है तो कोई गलती नहीं answer में answer एकदम ठीक है इसको कोई मतलब के tension लेने वाली बात नहीं आगे जब मैं question करा हूँगा इसको coordinate कर लूँगा ओके किसी को कोई दिक्कत कोई परिशानी तो मैं मान के चलता हूँ कि इस type का question आपके exam में 15 नंबर का आ सकता है अरे phone भी बंदो गया किसी को doubt अब ध्यान से सुनिए आपको कुछ questions homework में दिये जा रहे हैं एक यह question homework में होगा समझ लिजिए material है कहता है कि भाईया दो ही process है मैंने करा तो नहीं दिया यह करा दिया नहीं अभी नहीं अभी नहीं मैंने अपने हाथ से कराए कि निकले आप कर लोगे कोई दिक्तत नहीं आएगा इसके बाद ये भी आपको homework में करना है ठीक है और ये भी homework में करना है और इससे पहले तो हम कराई रहते हैं ये भी homework में क वैसे तो ये भी होमवक में होगा ये भी हो जाएगा रुक जाओ रुक जाओ ये मुझे कराओ भाई यहां तक कुछिन करके आना 18 तक मैं लिख देता हूँ आपको ये मिल जाएगा